सुप्रभात दोस्तों, मैं Shamayita Shamayita की समय Shamayita r Rupkotha ra इस चैनल में आप लोगों को सुस्वागतम बोलती हूँ। और आज बृहस्पतिवार है, मतलब गुरुवार है। और जैसे मैंने अ, बो, अ, जैसे मैं प्रॉमिस की थी, और हाँ ये भी की, अ, बोली, बोली थी कि अगर माँ लिख के देती है तो तभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी। वैसे माँ से बहुत झाड़ पड़ी है, बहुत डांट पड़ी है। माँ कहती है इतने सारे कामों के बीच में तेरे लिए फिर से मुझे स्टोरी लिखना पड़ता है। अ, ओहो, तो बहुत दा-, मतलब आज जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, मतलब इसका मतलब ये समझ लीजिए कि इसके साथ खूब सारा फटकार भी है। हम्म, तो चलिए आज, अ, जो, अ, पिछले दिन जो कहानी हम लोग शुरू किए थे उसका, अ, अ, सेकंड पार्ट, द्वितीय, अ, अध्याय लेके हम हाजिर हुए हैं। तो कहानी का नाम है Nanhe Insaan और इसकी लेखिका है श्रीमती बानी पात्रो और ये आज है इसका दूसरा भाग। तो चलिए, अ, शुरू करते हैं। आज से पैंसठ साल पहले की बात है। ये जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस को टेंटे ने अपने लाइफ से निकाल के फेंक दी, नहीं तो वो बड़ी नहीं हो सकती है। उसको अगर बड़ी होनी है, अगर बड़ा बनना है, उसके जो नए जो किराए के मकान हैं वहाँ पर सिर्फ वो सो के बैठ के अगर बड़ी होती तो सिर्फ वो अपने, अ, अ, मतलब कद में बढ़ती है ना, लेकिन उसको तो अपने ऊंचाई को भी छूना है, उसको तो खड़ा भी होना है। तो इसीलिए बहुत कोशिश करने के बाद वो अपने नन्हे नन्हे दो पैर के ऊपर खड़े होके धीरे धीरे चलने लगी। और जहाँ तक वो चली तो वहाँ तक वो अपना पहला ऊंचाई को स्पर्श किया। लेकिन सिर्फ पहले ऊंचाई को स्पर्श करने से चलेगा क्या? नहीं ना, जो दूर में है उसको भी तो अपने पास लाना है। तो एक दिन टेंटे ने क्या किया, जो टेंटे माँ की गोदी में चढ़ के वो चलती थी, वो आज अपने उनके ही सहायता से पहला कदम रखा अपने आप, और धीरे-धीरे वो चलना शुरू की। और सिर्फ वो चलना ही नहीं शुरू की, वो अपने ही जैसे हम उम्र जो छोटे-छोटे और भी पुचके पुचके नन्हे नन्हे इंसान हैं, जो वो, जो वो सात परिवारों के जो वो कॉमन जो आँगन है, उस, आ, आँगन में खेलने, आ, खेल, आ, खेलते हैं, उनके साथ वो खेलने चले, चली गई। लेकिन सिर्फ खेलने से होगा क्या, कैसे वो खेलना शुरू करेगी? उसको तो बातें भी क-, कहना है, बोलना भी है, है ना। तो जहाँ तक उसको बातें करना, वो बोलना कैसे सीखी, पहली आवाज़ हूँ, हाँ, बाबा, माँ, जैसे भी हो, ऐसे धीरे धीरे वो बोलते बोलते बात भी करना शुरू कर ली। तो पहले चलना शुरू की, फिर बातें भी, अ, बोलना शुरू कर दी।
और जिस दिन वो पहली बार बोलना शुरू की, वो इतनी खुश हुई, इतना इतनी खुश हुई, अभी तो वो जो भी उसके मन में हो वो बोले जाए। तो धरती में जब वो पहले पहली बार वो रोशनी देखी थी जन्म के बाद, वो जन्म के बाद से लेके आज तक वो जितना कुछ कसरत की है, जितना कठिनाई को पार करके वो चलने सीखा। चलना क्यों, जब बचपन में जो वो लेटी थी वहाँ से वो जब सीधे से मतलब रेंगना भी चालू किया, वहाँ से लेके आज तक जो बातें बोलने तक जितने सारे कसरत मुशक्क़त करके वो आई है, अगर सही मायने में अगर ये सारे अगर उसको याद रहता, अगर उसको याद रहती तो उसके लिए ही आसान होता लाइफ में चलते हुए जितने सारे मुशक्क़त आज वो झेल रही है, मुश्किलें आज, मुश्किलों का आज वो सामना कर रही है, उनको पार करना। तो क, क्योंकि कठिनाई को पार करके ही तो हमें आगे बढ़ना पड़ता है और आगे बढ़ना ही तो वही है, है ना? ऐसे ही तो बढ़ना पड़ता है और यही तो नियम है। तो ऐसे ही माँ बाबा और नन्ही दीदी जो है उनके प्यार में, दुलार में, लाड़ में और शासन में आ, एक ही आंगन में बहुत सारे लोगों के साथ साल, दो साल, तीन साल ऐसे ही वो बिता दी हमारे टेंटे ने। इन आ, कुछ इन आ, इन चंद आ, सालों की ही एकदम सही सपाट जो भी इंसिडेंट्स हुए थे, जो भी घटनाएं घटित हुए थे, सब कुछ तो उसके नन्हे मन में आज आज उस, उसको याद नहीं है, लेकिन कुछ एक इंसिडेंट है जो उसके दिमाग में बहुत ही गहरा छाप छोड़ के गया है। ऐसा ही एक इंसिडेंट था कि आ, ऐसा ही एक इंसिडेंट था कि भाई देखो, एक बच्चा है, वो नन्हे जो टेंटा है, Nanhe Insaan का जो ज़िंदगी था, वहाँ पर प्यार था, शासन था और इससे ही उसका पूरा जो हंस हंसी था, मजाक था, रोना था, इन सबसे ही उसका पूरा दिन, वो पूरा दिन बीत जाता था। दिन दिन में उनके घर का जो जो घर का जो दरवाज़ा था, मेन जो दरवाज़ा था, वो खुला रहता और रात को वो बंद हो जाता। और क्यों? क्योंकि दरवाजे के ठीक बाद ही मेन रोड था। और जो सा जो सातों जो परिवार थे उनमें जो हम उम्र, टेंटा के जो हम उम्र थे और उससे थोड़ा बड़ा जो दीदियाँ थीं, वो दीदी और भैया लोग थे, वो सारे वहाँ पर एक साथ खेलते थे, वही आंगन में खेलते थे। और उन सारे बच्चों को बोला गया था कि भाई तुम लोग कभी भी रास्ते में जाके नहीं खेलोगे। लेकिन एक दिन हुआ क्या कि टेंटा की और एक साथी थी जो उसी के हम उम्र थी और आ, हाँ, वो वो आके बोली, देखना ये आँगन में खेलना पसंद नहीं आ रहा है, चल आज हम लोग नया खेल खेलते हैं, रास्ते में जाके खेलते हैं। तो टैं राजी नहीं हुई। वो कही, नहीं माँ डांटेगी, लेकिन तब भी उसकी जो साथी है वो उसको जोर करने लगी और जोर करते हुए उसको रास्ते में लेके चली गई और वहाँ पर वो खेलना शुरू की। अब माँ थी कामों में व्यस्त, तो माँ कुछ नहीं जान पाई, लेकिन टैं जो है उसको वो पसंद नहीं आया रास्ते में खेलना, तो वो क्या की, वो वापस चली आई। इसके बाद से जितनी बार भी वो नन्हा साथी उसको बुलाती खेलने के लिए, नन्ही सी साथी जब भी उसको बुलाती खेलने के लिए, वो तब वो उतनी ही बार उसको मना करती रही। ये जो Nanhe Insaan हैं, हमारे टैंटै, हमारी जो टैंटै हैं, उसके जीवन में शुरू हुआ बड़े बनने की पहला पहला धाप। कैसे? वो सिर्फ खाने खा खाने के लिए, चलने के लिए और बातें करने के लिए नहीं, लेकिन वो पहली बार सीखा कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। सही को सही और गलत को गलत समझने के बाद गलत को निर्मोह होके हटा देना और हटाना कैसा है, वो ये उसके जीवन के लिए ये पहला पदक्षेप था। तो ऐसे ही वो जो गलत है पूरे ज़िंदगी भर उसको वो अस्वीकार किया है और उसको वो हटा के आगे बढ़ती गई है। तो आज इतने सालों बाद उस नन्ही साथी की छायाचित्र प्रतिच्छवि याद नहीं है, लेकिन हमारे जो नन्ही टैंटा हैं उसकी एक तस्वीर थी, कोई खींचे थे उनके ही जो साथ वाले जो सात परिवारों में एक नाना जी थे, उन्होंने उनके एक छोटा सा तस्वीर खींचे थे, वो याद है हमारे Nanhe Insaan को। और ऐसे ही आगे बढ़ती रही Nanhe Insaan, सही को समझ के, गलत को समझ के, गलत को अस्वीकार करके और उसको और अपने साथ सच को और सही को साथ लेके आगे बढ़ते हुए रही।
और वो ऐसे ही चलती रही। तो आज की स्टोरी जो है, ये ये स्टोरी आज यहाँ पर ही ख़त्म होती है। लेकिन मुझे जो लगता है, माँ लोग ना पैदाइशी <laughs> शायद शिक्षक होती हैं। तो आज माँ ने जितना भी झाड़ के मुझे ये दिया है उन्होंने, लेकिन फिर भी ये जो स्टोरी है, ये हम लोगों को एक सीख दी कि सही में बचपन से आज तक जब हम लोग मतलब सीधे से उल्टे भी नहीं हो पाते थे, सिर्फ ऐसे चित होके <laughs> सोए रहते थे, वहाँ से बातें करना और चलना यहाँ तक पहुँचने में ही हम लोगों को इतना मुशक्क़त करना पड़ा। एक्चुअली we can think कि हम लोग एक्चुअली ग्रेविटी को डिफाई करके चल रहे हैं, है ना। ये सबसे बड़ी पदक्षेप है और हमारे जीव का इस्तेमाल करके हमें बात करनी है। कोई हमें ये नहीं सिखा सकता, हम सुन सुन के सीख रहे थे, है ना। कितनी कठिन काम है ये सारे। अगर हम सच में रियलाइज़ करें, अगर हम ये सारी चीज़ें याद रख पाते तो शायद आज मम्मी मेरा कपड़ा कहाँ है, आज बाहर के लोग या ये बोला है, कल <laughs> ऑफिस का बॉस इतना वर्कलोड दिया है, शायद ये सारी चीज़ें हमें याद नहीं रहता। तब ये लगता है ये बहुत छोटा है, क्योंकि हमारा जो नींव है वो बहुत मुशक्क़त के बाद बहुत सॉलिड बना है। अब हमें आगे तो बढ़ना ही है, जो अच्छा है उसको साथ लेके, जो बुरा है उसको निर्मोह होके तोड़ के आगे बढ़ जाने के लिए। तो दोस्तों आज यहाँ तक ही था माँ की लिखी हुई ये कहानी आप लोगों के साथ शेयर करते हुए मुझे अच्छा लगा। और सबसे अच्छा लगा ये <laughs> शेयर कर, करते हुए कि मैं ये भी अनाउंस कर रही हूँ कि फिर से मैं डांट करने के लिए तैयार हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए तैयार हूँ। अगर अगले हफ्ते माँ दे देती हैं तो आप लोगों के साथ ज़रूर मैं शेयर करूँगी। और मेरा एक अनुरोध है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर जो भी परिवेश परिवेषण मैं आप लोगों के लिए लेके आती हूँ अगर अच्छा लग रहा है तो ज़रूर उस एफ़र्ट को आप लोग लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए ज़रूर। और जो लोग डेली हंट के प्लेटफॉर्म में मुझे सुनते हों उनके लिए भी thanks for that much support. सही में मैं कभी एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट नहीं की थी, क्योंकि मेरे लिए यूट्यूब जाना पहचाना था, लेकिन डेली हंट बिल्कुल ही अलग था। तो आप लोगों के लिए, आप लोगों की इतनी सारे प्यार, इतना ढेर सारा पॉजिटिव जो लाइकिंग्स है वो मुझे आगे लेके जा रहा है। और मैं चाहूँगी यूट्यूब के इस चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, हेल्प कीजिए ताकि ये आगे बढ़ जाए। तो आज के लिए ये कहानी यहाँ तक ही। तो फिर मिलते हैं कल लाइफ ऑफ मास्टर्स एक से इस सेगमेंट में। तो तब तक के लिए Shamayita को इजाज़त दीजिए। टाटा।